मैं तो ग्यान का प्यासा हूं, मुझे जाती पाती से क्या ले ना देना, वास्तव में ग्यान किसी उंचनीज की पिटारी में बंद नहीं रहता। यह विचार थे महात समा सुधारत, नियायवित, भार्तिय शिक्षावित, लेखर, अर्थशास्त्री और इतिहासकार महादेव, गोविंद, रानाडेजी के प्रस्तु थे इनके जीवन चरित्र पर आधारित एक प्रेहर प्रसंद। जब महादेन गोविंद, रानाडेजी हाई कोट के जज थे, उन्हें अनेक भाषाएं सीखने का बड़ा शोप था। अपने इस शोप के कारण उन्होंने अनेक भाषाएं सीख ली थी, किन्तु बंगला भाषा अभी तक नहीं सीख पाय थे। तब उन्हें एक उपाय सुझा, उन्होंने एक बंगाली नाई से हजामत बनानी शुरू कर दे। नाई जितनी देर तक हजामत बनाता, वे उससे बंगला भाषा सीखते रहते। रानाडे जी की पत्नी को यह बुरा लगा। उन्होंने अपने पती से कहा, आप हाई कोड के जज होकर एक नाई सी भाषा सीखते हैं। कोई देखेगा तो क्या इज्जत रह जाएगी। अगर आपको बंगला सीखनी ही है तो किसी विद्वान से सीखिए। रानाडे जी ने हस्ते हुए कहा, मैं तो ग्यान का प्यासा हूँ, मुझे जाती पाती से क्या ले न देना। यह उप्तर सुनकर उनकी पत्नी फिर कुछ न बोली। वास्तव में दोस्तों ग्यान कभी जाती धर्म, उच नीच और उम्र के बंदन में नहीं बंदता। हम किसी भी उम्र में और किसी भी व्यक्ति से क्यान प्राप कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिन, जय भारत।